हेलो फ्रेंड्स मैं उसुप्रिया वेलकम बैक टू माई चैनल आज मैं आपके लिए लेकराई हूं गेहूं के आटे से खस्ता मीठी मठरी के रेस्पी से बनाना बहुत ही असने तो चलिए बनाना शुरू करते हैं कि मीठी मठरी बनाने के लिए मैंने रिया है डेड़ कप के हूं काटा है पांच चम्मा सूजी काले मिर्स को हम दरदरा कोट लेंगे दो पिंच नमर दरदरी कुटी ही लाइची काले मिर्स एक कटोरी पिसी ही चीनी सबी चीजों को मच्छे से मिलाएंगे मैंने सबी चीजों को अच्छे से मिला दिया है इसमें हम चार बड़े चमस तेल डाल देंगे लड़ो बना के देखेंगे देखिए हमारा लड़ो बन रहा है मतला हमारे मियोन परफेक्ट है कुंबुने पाने से आटे को गूत लेंगे आटे को में ज्यादा गूतना नहीं है मठरी बनाने के लिए हम सक ताटा रगाएंगे आटे को मने गूत लिया है आप दे सकते हैं कितना सक ताटा है अब इसकोन कॉटने का पड़े ठकके दस मिनट के लिए रखतेंगे दस मिनट होगा है आटे में से में एक लोई तोड़ेंगे अब हम बड़ा से पीड़ा बनाएंगे हलके हलके हाँ से प्रेस करेंगे बड़ी से रूटी बना लेंगे मठरी के लिए हम इसको चोकोर से इतमे कट करेंगे साइट से निकाल लेंगे आटवी को फ्राई करने के लिए हमने गैस पर कढ़ाय रख दिया कढ़ाय में तेल डाल दिया तेल को हम गर्म होने देंगे आटे के कोड़ा डाल के देखेंगे देखेंगे एकदम से उपर नहीं आ रहा है हल्केल के बबल सा रहे हमें इतना ही तेल गरम चाहिए ज्यादा गरम नहीं चाहिए एक एक करके मठ्री डाल देंगे एक बार में इतनी आजा उतनी डालने बागी बच्ची मठ्री को हम दबारा फ्राइ करेंगे मठ्री को हम लो फ्लम पे प्राइ करेंगे एक साइट से सिख गई इसको हम पलट देंगे मठ्री हमारे प्राइ हो गई है इसको हम प्लेट में निकाल लेंगे बागी बच्ची मठ्री को हम इसी प्रकार से फ्राइ कर लेंगे लो फ्लम को फ्राइ कर लेंगे मठ्री हमारे फ्राइ हो गई है इसको हम प्लेट में निकाल लेंगे हमारी खस्ता मीठी मठ्री बनके तयार है आपको हमारा वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट के द्वरा ज़री बताएं